प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहट एक करोड से अधिक लोगों को मिलेगा घर घरीब और मध्यवर्ग के लोगों को मिलेगी विशेश रियायत परीब सबा करोड लोगों को मिलेगा रोजगार दिल्ली के भी दो लाख परिवार होंगे लाभानवित नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर अमिच शाह ने कॉंग्रेस पर साधा निशाना कहा कॉंग्रेस और उसके साथ ही फैला रहे हैं अफवाह इस कानून से नहीं जाएगी किसी की भी नागरिक्ता हिमाचर प्रदेश सरकार के दो साल पूरे होने के मौके पर अमिच शाह का संबोधन प्रदेश में हर घर में पहुँचा उज्वला योजना का लाब उपराश्रपती एमवंक या नाइडू का राइपूर में इंडियन एकोनोमिक असोसियेशन के सम्मेलन में संबोधन कहा इस ओफ डूइंग बिजनेस का पाइदा छोटे शहरों और उद्यमियों को मिले राज कोशिये और मौत्रिक अनुशासन के साथ तेज विकास दर बनाये रखने के लिए कड़े नीती गत पैसले जरूरी मिक 27 लडाकू विमान की भाव पूर्ण विदाई जोधपूर में साथ लडाकू विमानों ने भरी आखरी उडान कारगिल युद्ध और ओपरेशन पराक्रम में इस लडाकू विमान ने निभाई थी एहम भूमिका तीन दशक पहले वायू सेना में हुआ था शामिल और उत्तर पूर्व और मध्य भारत के काफी हिस्से शीत लहर की चपेट में राजधानी दिल्ली में पारा पांच डिगरी के पास पहुँचा कारगिल जिले के द्रास में दर्च किया गया माइनस 30 डिगरी सेलसियस ताप मान राजिस्थान के सीकर में पारा गिर कर माइनस 3 डिगरी पहुँचा शीत लहर से अगले दो दिनों तक राहत मिलने के आसार नहीं